दोस्तो सौधी में जो है न सोसल मीडिया पे एक न्यूज बहुत जादा वायरल हो रहा है और उस न्यूज में बताया जा रहा है कि सौधी में जो है दारू की जो दुकान है खुलने वाली है जिन लोगों को पता नहीं है उन लोगों को मैं बता दो कि सौधी में जो है दारू बिलकुल बैन है मतलब पूरा बंद है अगर कोई गलती से दारू बना के पी लेता है न यहां के किसी भी गौवर्मेंट के आदमी को पता चलता है तो सीधा जेल में उठाकर डाल दिया जाएगा और पांच साल का जेल होता है और उसके उपर कुछ रियाल का फाइन भी आएगा अगर एक खवर सच्ची है मान लो अगर सओधी में दारू की दुकान उपन हो रही है न तो जो इंडिया पकिस्तान बंगलादेश से आते हैं कमाने के लिए वहाँ पे पने मुल्क में जो दारू पीते हैं अगर यहाँ पे काम करने के लिए आ रहे है ना तो जो जितना कमाएंगे उतना यहाँ दारू में खर्च कर देंगे वो अपने घर पे पैसे भी नहीं बेज़े पाएंगे सही और यहाँ पे दारू पीके टन रह तो अगर एक खबर जूटी है तो अच्छी बात है क्योंकि अगर एक खबर जूटी है अगर सउडी में दारू का दुकान नहीं ऑपन होता है तो इसका फायदा बहुत है देखे जो इनका पैसा भी बसता है और बोड़ी भी शहिराता है और बिल्कुल जो है दारू से मुक्त भी हो जाते हैं उनका नासा बिल्कुल छूट जाता है तो अगर एक ख़बर जूटी है मैं बहुत कोश हूँ कि सौधी में दारू की दुकान नहीं ओपन हो रहे है अगर यह सच ख़बर है तो भाई बहुत मुश्किल होने वाल आने होने टाइम में अच्छा रहेगा कि ख़बर जूटी हो आपको क्या लगता है ख़बर सही है कि जूट है और क्या दारू की दुकान जो है सौधी में ओपन होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए कमेंट करके जरू बताईएगा दोस्तों करते हैं वीडियो को समात फिर मिलेंगे आप लोगों सिर्फ कुछ नए वीडियो के साथ जैहिंद